मगद एक्स्प्रेस से ट्रेन दो भाग में बट गई है इस वक्त की बड़ी खबर बकसर से खबर है चाहां कपलिंग टूटने से यह हाथसा हुआ है बताय चारा के चलते समय बोगी दो भागों में बट गई डूडी गंच और रगुनादपू रेलवे स्टेशन के बीच इतना हुई है बड़ा है तस्वीर आपको दिखा रहे है चाहां देखिए दो भागों में ट्रेन बटी हुई नसर आ रही है अफ्रात अफ्री का महाल है कपलिंग टूटने से यह हाथसा हुआ है चलते समय ही बोगी दो भागों में बट गई और ऐसे लोग दैश्यत में आ गई ट्रेन तीस गती में दोड रही थी और अचानक से कपलिंग टूटा और कपलिंग टूटने से यह देखिए दो हिस्सों में ट्रेन बटी हुई नसर आ रही है टूडिगन चरगुनाथपू रेलवे स्टेशन के बीच यह हाथसा हो गया है तो बड़ा ट्रेन हाथसा जो टला है कह सकते हैं देखिए कैसे तीस रप्तार में ये ट्रेन चल रहे थी किसी को पता नहीं था कि ट्रेन अचानक से दो भागों में बढ़ चाएगी लेकिन ट्रेन दो भागों में बच गए और देखिए पुश्पराज हमारे साथ फोन लाइन पर है पुश्पराज क पहली जानकारी मिल पाई है तुत्रों के अनुसार कप्लिंग काफी पुराना और जरजर हो गया था और सबसे बड़ी बात है कि ये बड़ा क्रेन हाथता हो सकता था क्योंकि ट्रेन वहां से जब बुजर रही काफी स्पीड में थी और इसे इमर्जेंसी ब्रेक लगा करके रोकाँ गया है और याट्रियों में काफी अफ्रा तफ्रीकामाहुल है लेकिन मौकेपर जो अधिकारी को यहां बढ़ाया गया जो लोहां से पूर्यान बचाएं लेकिन पूरी तरह से महामला गे मैं क्योंकि तीन है और गटना की जानकारी पना पर पहुछ है कहां से रामपूर की तरफ जा रहा ही थी और बकसर रेलवे स्टेशन के बाद ये ट्रेन पहुंची थी और टूरी गंज स्टेशन के बाद रगुनाथपूर रेलवे स्टेशन पढ़ता है बीच में घटना घटी है जी चले पुश्पराज शुक्रिया इस अबडेट के लिए आपका तो देखिए कपलिंग तूट गया और कपलिंग तूटने के बाद से अचानक यातुरी देश्चत में आ गए